हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम Lucky Khandelwal है। आज मैं आप सभी लोगों के साथ SSC CGL 2020 का जो NOTIFICATION है वो डिस्कस करने वाला हूँ। जो NOTIFICATION है आपका डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ट्रेनिंग के द्वारा लाया जाता है, जो कि डीओपीटी होता है। इस NOTIFICATION में मेनली हम देखेंगे कि SSC CGL 2020 में Vacancies कितनी हैं, Crucial Date क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न में कोई चेंजेस तो नहीं हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। जो NOTIFICATION है उस पर सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली जो चीज़ है वो है कि आपका जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो उनतीस बारह से इकतीस एक, मतलब आप उनतीस दिसंबर से इकतीस जनवरी तक फॉर्म भर सकते हैं। कोशिश करें कि फॉर्म जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी भर दें, और अगर दिन के टाइम पर फॉर्म भरा नहीं होता है <clears throat> तो आप कोशिश करें कि रात को चार से पाँच बजे के बीच में, तीन चार बजे के बीच में उठ के आप फॉर्म भर सकते हैं। अब इकतीस एक की तारीख आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये है आपकी Crucial Date. जो भी आपके कास्ट सर्टिफिकेट हैं, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है, वो आपके इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस से पहले के बने हुए होने चाहिए। अब इसमें एक बहुत अच्छी लाइन लिखी हुई है, government strives to have a workforce which reflects gender balance and women candidate are encouraged to apply. तो इससे एक चीज़ हमें समझ में आती है कि वुमेन कैंडिडेट्स के लिए SSC CGL का फॉर्म हमेशा फ्री होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं वेरियस जॉब्स जो कि SSC CGL के थ्रू आपको मिलती हैं। <clears throat> इसमें अगर आप देखें तो सबसे पहले पे लेवल एट की जॉब होती है, जो कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, जिसके लिए अलग से आपका TIER 2 में एक पेपर होता है, पेपर थ्री का, अकाउंट्स और फाइनेंस का। नेक्स्ट अगर आप देखें तो पे लेवल सेवन की जो जॉब्स होती हैं वो ग्रुप बी की पोस्ट होती हैं, जिसमें आपको ए एस ओ की पोस्ट होती है सी एस एस में, आई बी में, रेलवेज में और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में। इसी के साथ आपकी असिस्टेंट की भी होती हैं पोस्ट, जो कि वेरियस डिपार्टमेंट्स होते हैं। जो सबसे क्रीम पोस्ट मानी जाती है वो होती है इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की, जो कि मतलब मेनली जो टॉप रैंकर्स होते हैं वो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर को ही प्रेफर करते हैं। अदरवाइज़ वो लोग सी एस एस को प्रेफर करते हैं, वो लोग मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को प्रेफर करते हैं। <clears throat> ये पे लेवल सिक्स की जॉब्स होती हैं, जिसमें असिस्टेंट की पोस्ट होती है डिपार्टमेंट्स पे, जैसे इसमें डिविजनल अकाउंटेंट की पोस्ट है, जे एस ओ की पोस्ट है, ऑडिटर की पोस्ट होती है, कैग में होती है, सी डी जी ए में होती है। और इसी के साथ पे लेवल फोर की जॉब्स भी होती हैं, जिसमें आपको अपर डिवीजन क्लर्क की जॉब्स होती हैं, टैक्स असिस्टेंट की जॉब होती है, सी बी डी डी मतलब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में टैक्स असिस्टेंट, सी बी आई सी मतलब central board of indirect taxes and customs. इसी के साथ सब इंस्पेक्टर की पोस्ट होती है सी बी आई में।
नेक्स्ट अगर आप देखें तो इस बार एसएससी ने एक डिटेल्ड NOTIFICATION Vacancies का नहीं निकाला है, बल्कि एक छोटा से पैराग्राफ में आपको Vacancies मेंशन कर दी गई हैं, जिसमें जो टोटल टेंटेटिव Vacancies हैं वो है six thousand five hundred six, जो कि बहुत कम Vacancies हैं। अराउंड 2008 में Vacancies 11,000 के ऊपर थी, 2009 में Vacancies 8,000 के ऊपर हुई, लेकिन दो हज़ार बी-, दो हज़ार उन्नीस में सॉरी Vacancies 8,000 के ऊपर हुई, लेकिन 2020 में Vacancies 6,000 के ऊपर ही रह गई। ग्रुप बी गजेटेड पोस्ट, मतलब डबल ए ओ की जो पोस्ट हर साल अराउंड 500 पोस्ट आती थी, वो इस साइड घट के 250 पोस्ट रह गई। और group B non gazetted post, मतलब income tax inspector, excise inspector, A S O N, C S S, M E A, I B, इन सब की पोस्ट है 3,513। ग्रुप सी की पोस्ट है 2,743। इसमें रिजर्वेशन आपको मिलेगा एस सी कैटेगरी से, एस टी कैटेगरी से, O B C, W S, ये सब आप देख सकते हैं इसमें। नेक्स्ट अगर आप देखें तो अगर आपका जो एज क्राइटेरिया होगा, जो कि मतलब Crucial Date होता है, वो होगा आपका 1/1/2021। तो ये कुछ लोगों के लिए एक रिलैक्सिंग फैक्टर हो सकता है जो नए एस्पिरेंट्स हैं। अगर उनका ग्रेजुएशन 1/1/2021 से पहले होता है और उनको मार्कशीट 1/1/2021 से पहले मिल जाती है तो वो SSC CGL 2020 के लिए एप्लीकेबल रहेंगे। लेकिन इसमें सेम चीज़ ये दी हुई है कि जो लोग मतलब बहुत स-, समय से तैयारी कर रहे हैं, अगर वो इस टाइम पर ओवर एज हो जाते हैं तो वो SSC CGL 2020 का फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। जो एज का क्राइटेरिया है वो आप इसमें देख सकते हैं। एज रिलैक्सेशन हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। एज क्राइटेरिया जैसे जिन पोस्ट के लिए एज 18 से 27 है उसमें आपकी एज 2/1/94 से 1/1/2003 के बीच में होनी चाहिए। ये सब आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप इन कैटेगरीज से हैं तो आपको अपर एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। जैसे उसमें इसमें दिया था कि आपकी एज 18 से 27 होनी चाहिए, तो मान लीजिए आज आप S C S T category से हैं तो आपकी अपर एज लिमिट 18 से 32 हो जाएगी, 5 साल उसमें ऐड, ऐड कर दिया जाएगा। अब इसमें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आप देखें तो process of certification and format of certificate, जिसमें क्लियरली दिया हुआ है कि जो सर्टिफिकेट है आपका वो Crucial Date से पहले का होना चाहिए। अब Crucial Date क्या होगी, जो आपके क्लोजिंग की डेट होती है, मतलब जो आपके फॉर्म के क्लोजिंग की डेट होगी वो आपकी क्लोजिंग डेट, वो आपकी Crucial Date होती है, जो कि देखिए इस-, इसमें कहीं पे लिखा हुआ होगा, ठीक है। अ, Crucial Date for claim will be the closing date of receipt of online application, ये आपका 6.2 में ही क्लियरली लिखा हुआ है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप देखें तो एप्लीकेशन फ़ी एग्ज़ाम की कितनी है, फ़ी पेएबल है 100 रुपीज़। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं अच्छा एक सेकेंड, वुमेन कैंडिडेट्स, अच्छा अगर आप एससी कैटेगरी से हैं, एसटी कैटेगरी से हैं और कोई भी कैटेगरी है आपकी ओबीसी और यूआर को छोड़ के, तो आपका जो फॉर्म है वो फ्री का भरा होगा। लेकिन अगर आप ओबीसी मेल हैं, अगर आप यूआर मेल हैं तो आपको सौ रुपये फ़ीस देना होगा, दैट्स इट. मतलब इस फॉर्म की फ़ीस सिर्फ ओबीसी मेल देते हैं और यूआर मेल देते हैं, बाकी सबके लिए ये फॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। नेक्स्ट अगर आप स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखें तो जो लोग पहली बार ये एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए ये चार टीयर जानना बहुत ज़रूरी होता है। टीयर वन होता है, TIER 2 होता है, TIER 3 और TIER 4। मतलब SSC CGL में TIER 4 एग्ज़ाम होते हैं। अगर किसी एग्ज़ाम में मल्टीपल शिफ्ट्स हैं तो उस स्कोर को नॉर्मलाइज़ किया जाता है और आपका एग्ज़ाम होने के बाद आपकी आंसर की वेबसाइट पर लॉन्च कर दी जाती है और उसमें अगर आपको ये लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत है तो आप उसके लिए सौ रुपये दे के रिप्रेजेंटेशन लगा सकते हैं। ये TIER 1 का जो है पैटर्न वो आपके सामने है। आपके रीजनिंग के पचास पच्चीस क्वेश्चन होते हैं, जीए के पच्चीस क्वेश्चन होते हैं, क्वांट के पच्चीस क्वेश्चन होते हैं और इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चन होते हैं। टोटल मिला के जो आपका TIER 1 होता है वो दो सौ मार्क्स का होता है। TIER 2 जो है आपका उसमें क्वांट के सौ क्वेश्चन होते हैं, दो सौ मार्क का पेपर होता है। इंग्लिश के दो सौ क्वेश्चन होते हैं, दो सौ मार्क का पेपर होता है, जिसके लिए आपको दो घंटे फॉर ईच पेपर दिया जाता है। लेकिन अगर आप जेएसओ की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पेपर थ्री स्टैटिस्टिक्स की अलग से तैयारी करनी होगी और अगर आप डबल ए की तैयारी कर रहे हैं तो आपको फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स का पेपर फोर अलग से देना होगा, जिसके लिए भी आपको दो दो घंटे का समय दिया जाएगा। नेक्स्ट TIER 3 होता है जो कि एक डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है। उसमें ऐसे लेटर प्रेसी आपसे कुछ भी दो चीज़ें पूछी जाती हैं, सौ मार्क्स का पेपर होता है, उसके लिए आपको एक घंटे का टाइम दिया जाता है। नेक्स्ट TIER 4 होता है जिसमें आपका एक CPT का मॉड्यूल होता है और DST के मॉड्यूल, मतलब इसमें वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट, मतलब दो हज़ार की डिप्रेशन आपको करने होते हैं पंद्रह मिनट के अंदर। नेक्स्ट आपको एक पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन बनानी होती है पंद्रह मिनट के अंदर और एक एक्सेल की प्रेजेंटेशन बनाती हुई पंद्रह मिनट के अंदर। चलिए, ये था हमारा SSC CGL 2020 का पूरा NOTIFICATION। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। आज या कल में मैं एक डिटेल्ड पूरा वीडियो लेके आऊँगा कि SSC CGL 2020 का फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, उसमें आपको फ़ोटो पर डेट कैसे मेंशन करना है, फ़ोटो कैसे अपलोड करना है, अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, वो डिटेल्ड वीडियो बहुत जल्दी इस चैनल पे आएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें and please subscribe to this channel. Thank you very much.